दिल्ली विधानसभा के चुनाव नज़दीक है और ऐसे में आम आदमी पार्टी ने दिल्ली की जिम्मेदारी संजय सिंह को सौंपी है, प्रभारी चुना गया है। संजय सिंह जी, जिम्मेदारी दी गई है चुनावों की।
देखिए, सबसे पहले तो मैं अरविंद केजरीवाल जी को इसके लिए बहुत आभार और धन्यवाद व्यक्त करूंगा उनके प्रति कि दो चुनाव में पहले भी 2013 और 15 में एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी चुनाव की और संगठन की दी गई थी और तीसरी बार फिर से इस बार दिल्ली चुनाव में चुनाव प्रभारी के तौर पर जिम्मेदारी दी गई है। जो अपेक्षा, जो उम्मीद पार्टी को है, अरविंद केजरीवाल जी को है, उस पर पूरी तरीके से खरा उतरने की कोशिश करूंगा और पूरा प्रयास ये रहेगा कि पाँच साल का जो हमारा रिपोर्ट कार्ड है उसको लेके दिल्ली के गली-गली में आम आदमी पार्टी का प्रचार पहुंचे, आम आदमी पार्टी के लिए आ, हम लोग वोट मांगने के लिए गली-गली जाएं और 2015 का इतिहास 2020 में दोहराया जाएगा, ऐसा पूरा विश्वास है।
पिछली बार जब चुनाव था उस वक्त कांग्रेस के प्रति एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़्यादा थी, इस बार क्या लगता है कि किसके प्रति एंटी इनकम्बेंसी लोगों के बीच में ज़्यादा और किन मुद्दों को लेकर के आप जनता के बीच में?
देखिए, मुझे लगता है कि यहाँ पर जो चर्चा है दिल्ली में वो आम आदमी पार्टी के कामों की चर्चा है। शिक्षा पे हमने जो किया, चिकित्सा पे हमने जो किया, पानी बिजली में हमने जो काम किया, हमने जो किसानों के लिए किया या जवान की शहादत पर उनके परिवार को एक करोड़ की सम्मान राशि देने का जो फैसला किया, इतने सारे काम दिल्ली के अंदर आम आदमी पार्टी ने किया है। मुझे लगता है कि हमारी उपलब्धियां ही सबसे बड़ा हमारे लिए प्रचार माध्यम होगी और उन्हीं उपलब्धियों के आधार पर जनता हमको वोट करेगी।
चुनौतियाँ क्या क्या?
किसी नकारात्मक बातचीत को करने का कोई अर्थ नहीं है, वो भाजपाइयों के जिम्मे हम लोग छोड़ दे रहे हैं। भाजपाई नकारात्मक प्रचार करेंगे, आम आदमी पार्टी सकारात्मक प्रचार करेगी। अपनी पॉजिटिव कैंपेन के जरिए हम लोगों तक पहुंचेंगे।
पिछले चुनावों के अंदर भी अगर कहा जाए तो आम आदमी पार्टी का मोदी सरकार के खिलाफ एक बड़े तरीके से अगेंस्ट जो है रहते थी, क्या इस चुनावों के अंदर भी वो देखने को मिलेगा? क्योंकि पिछले काफ़ी दिनों से अरविंद केजरीवाल का एक सॉफ्ट कॉर्नर जो है वो नजर आ रहा है।
ये जो चुनाव, देखिए, ये चुनाव पूरी तरीके से दिल्ली केंद्रित है और दिल्ली में अरविंद केजरीवाल जी के कामों की चर्चा है, उनके शिक्षा मॉडल की चर्चा है, उनके चिकित्सा मॉडल की चर्चा है, उनके पानी बिजली पे किए गए, यानी एक ऐसी सरकार जिसने पाँच सालों में बिजली का दाम नहीं बढ़ाया, ये तो अलग बात है, 200 यूनिट तक बिजली फ्री कर दी, 400 यूनिट तक आज आधे दाम पे बिजली देते हैं, इसके बावजूद हम मुनाफे का बजट देते हैं दिल्ली में, फ्री बस की सेवा महिलाओं के लिए, फ्री मेट्रो की सेवा का ऐलान हमने किया। तो ये जो तमाम काम, सीसीटीवी कैमरे लगवाने का काम जो सुरक्षा की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है दिल्ली जैसी देश की राजधानी में, तो ये जो तमाम काम हमने किए हैं, ये हमारी उपलब्धियां ही हमारी जीत का सबसे बड़ा पैमाना बनेंगी और इसी के आधार पे जनता हमको वोट करेगी, ऐसा हम मानते हैं।
पिछले चुनाव जो कि हाल ही में भी विधान लोकसभा चुनाव गए हैं, उसमें आम आदमी पार्टी का एक मेन मुद्दा था पूर्ण राज्य, क्या इस मुद्दे को लेकर के दिल्ली विधानसभा के अंदर भी मुद्दा बनाएगी आम आदमी पार्टी?
देखिए, ऐसा है कि वो जब हम अपना मैनिफेस्टो तैयार करेंगे उसमें बहुत सारे मुद्दे हम शामिल करेंगे। सत्तर पॉइंट का एजेंडा हमारा 2015 में भी था और जितना हमने घोषणा पत्र में अपने मुद्दे और वादे किए थे, जिन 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 मुद्दों पे हमने वादा किया था, उससे ज़्यादा हमने काम करके दिखाया है। अब आप अगर बात कह रहे हैं कि हम पूर्ण राज्य वाले मुद्दे पे, उसको भी हम अपने मैनिफेस्टो में रखेंगे, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि अकेले आम आदमी पार्टी पूर्ण राज्य की बात नहीं कर रही है। भारतीय जनता पार्टी ने इसके लिए बाकायदा आंदोलन और अभियान चलाया था। कांग्रेस पार्टी ने लगातार दिल्ली की जनता से वादा किया था। तो पूर्ण राज्य के मुद्दे पर तो ये दोनों पार्टियां अगर अपना बयान बदल रही हैं तो इसका मतलब दिल्ली की जनता को धोखा दे रही हैं। ये अकेले आम आदमी पार्टी का मुद्दा पूर्ण राज्य नहीं था। आम आदमी पार्टी ने तो इस मुद्दे को उठाया, हम आगे भी उठाएंगे, लेकिन ये सभी पार्टियों ने वादा किया दिल्ली के लोगों से।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।